Hello friends, my name is Simran, मेरे चैनल में आपका स्वागत है Friends, मैं हमेशे आपको साइन्स पर आधारीद खिलोने सिखाती हूँ आपको खिलोने पसार आते हैं क्या? हमारा खेलना भी हो जाता है और सीखना भी हो जाता है आज मैं आपको ऐसा ही एक मज़ेदार जांच पर जाने वाला बंदर सिखाऊंगी वो भी सिर्फ पेपर से बना हुआ चोक गए ना? हाँ आपने सही सुना आज मैं आपको सिर्फ पेपर से सिंपल फोल्डिंग से जांच पर जाने वाला बंदर सिखाऊंगी बंदर बनाने के लिए जो जो चीजे चाहिए उनकी लिशन में नहीं पर दे दी है 15 cm by 15 cm ब्राउन पेपर के हाफ फोल्ड करो हाफ फोल्ड निकाल कर राइट साइड के पेपर को सेंटर लाइन तक फोल्ड करो लेब साइड पेपर को भी सेंटर तक फोल्ड करो पेपर के हाफ फोल्ड करो नीचे के पेपर को सेंटरल लाइन तक फोल्ड करो उपर के पेपर को भी सेंटरल लाइन तक फोल्ड करो ट्रैंगल शेप बनाओ ट्रैंगल को ऊपर फोल्ड करो ट्रैंगल का स्क्वेर बनाओ पेपर टर्न करके दुसरे साइड ऊपर जैसा किया है वैसे स्टिप्स फॉलो करो ट्रैंगल शेप बनाओ उसके नीचे छोटा सा ट्रैंगल बनाकर उपर फोल्ड करो ट्रैंगल फोल्ड करके छोटा सा ट्रैंगल बनाओ ट्रैंगल फोल्ड करके पेपर को अंदर डालो ट्रेंगल फोल्ड करके पेपर को अंदर डालो पेपर को टर्न करो फ्रेंग्स यहाँ फोल्ड बहुत इंपोर्टन है पेपर के प्लस साइन के फोल्ड अच्छे से दबा कर फोल्ड करो फोर स्कुर्ड बनेंगे ब्राउन पेपर पर बंदर के मूह कान पैर पूर पुच्च ड्रॉ करो किन प्लस पेपर पर बंदर के मूह के डिटैल्स ड्रॉ करो निट सी, अच्छ पिन से द्रॉ करो बंदर के पूच और पैर के आउटलाइन ब्लेक स्केच पेंच से ड्रॉ करो ब्राउन पेपर के मुँँ पर स्कीन कलर पेपर का मुँँ चिपकाओ कान को ब्लेक स्केच पेंच से बॉर्डर करो मुँँ के आउटलाइन ब्लेक स्केच पेंच से करने से बंदर और अच्छा लगेगा येलो पेपर के दो सेंटीमिटर के दो सरकल ले लो सरकल को कौन शेप दे दो ट्रैंगल को ग्लू लगा कर सरकल शेपकाओ दोने सरकल के कोन बनाओ जान्च तयार हो जाएगा कौन शेपकाओ ट्रैंगल को ग्लू लगा कर बंदर का मूँ चिपकाओ नीचे पैर और पूच चिपकाओ जांच बजाता बंदर तयार है प्रेंट्स बंदर बनाकर खूप खिलो कैसा लगा आपको यह बंदर ऐसे भी सायंस पर अधारित खिलोने गर पर ही घर की ही चीजों से बनाने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करो प्रेंग बनाने के लिए प्रेंग करो यह बंदर बनाने के लिए प्रेंग